देखिए लवारा आप कितनी कंडीशन ख़राब हो चुकी है, बिल्कुल बेहोशी की कंडीशन में पड़ा है। ऐसी कंडीशन में यदि पशु ना जाए और ऐसी कंडीशन में चला जाए तो आप पशुओं को कैसे ठीक कर सकते हैं, आज हम इसके बारे में आपको पूरी डिटेल से बताने वाले हैं। तो आप बने रहे इस वीडियो में अंत तक। यदि अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में लाइक एंड शेयर करें, क्योंकि आप यदि लाइक शेयर करेंगे तो अपने दोस्तों के भी पशु में ये कंडीशन ना बनेगी, जिससे आप ऐसे पशुओं को मरने से बचा लेंगे, जिससे कि पशु मालिक को भी बहुत ज़्यादा फायदा होगा। तो अब हम चर्चा करते हैं कि यदि आपके पशुओं में भी ये समस्या देखने को मिलती है, हमने पशु मालिक से केस हिस्ट्री ली है तो पशु मालिक ने बताया है कि पिछले दो से तीन दिनों से पशु बीमार था, हमने इसका कुछ भी ट्रीटमेंट नहीं करवाया है। ये देखिए, जब छोटे लवारे रहते हैं उनमें आप समय रहते ट्रीटमेंट नहीं करवाते हैं तो उनमें यह समस्या आपको ज़्यादातर देखने को मिलती है। जब लवारा एक बार ज़मीन पर गिर जाता है तो उसको खड़ा करना बहुत मुश्किल रहता है और जो डॉक्टर को अच्छा नॉलेज है या अच्छी प्रैक्टिस है, जिसका डायग्नोस अच्छा है, वही यहाँ से पशुओं को बचा लेगा, वरना इस कंडीशन से पशुओं को बचा पाना बहुत ही मुश्किल है। इस पशु की सिर्फ कान हिल रहे हैं, बिल्कुल बेहोशी की कंडीशन में आपको दिखाई दे रहा है। यह समस्या जब लवारों में हो जाती है तो यहाँ से लवारों को बचना बहुत ही मुश्किल रहता है। देखिए, इस कंडीशन से आप लवारों को कैसे बचा सकते हैं। जब भी लवारा है, छोटा बछड़ा है, यदि बीमार होता है तो उसी समय आप यदि दूध पीना बंद कर देता है उसी समय आप डॉक्टर को बुलाइए, उसका डायग्नोस करवाइए और उसका सही से ट्रीटमेंट करवा लीजिए। यदि आप यह काम करवा लेते हैं, तुरंत बीमार होगा उसी समय आप ट्रीटमेंट करवाते हैं तो आप लवारों को बचा लेंगे। और दूसरी बात यह है कि जब लवारा छोटा रहता है, जब बारह दिन का हो जाता है तो आपको उसकी डिवर्मिंग करवा देनी है और हर पंद्रह पंद्रह दिन में तीन महीने तक छोटे लवारों की डिवर्मिंग आपको करवा देनी चाहिए। यदि आप यह काम कर लेते हैं तो जो छोटे लवारे रहते हैं उनमें यह समस्या देखने को नहीं मिलेगी। एक तो ये ध्यान रखना है आपको कि जब लवारे छोटे रहते हैं तो उनकी समय समय से आपको डिवर्मिंग करवाते रहना चाहिए। तीन महीने तक आपको बिल्कुल ध्यान रखना है, जिससे लवारों की यह कंडीशन नहीं होगी। यदि उसके बाद भी यह समस्या हो जाती है, यदि डॉक्टर आ जाता है तो इसमें आप ड्रिप लगवाइए। ड्रिप का इसमें अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। ड्रिप में आप डेक्सट्रोज पच्चीस परसेंट बोतल लगवाइए, एक लीटर के लगभग इसमें डेक्सट्रोज चढ़वाइए या एक बोतल पाँच सौ एम एल भी आप लगवा सकते हैं, जिससे कि इसमें पान डेक्सट्रोज की पूर्ति हो जाएगी और जो लवार रहते हैं उनमें एनर्जी आ जाएगी। इसके अंदर आप न्यूरोकाइंड प्लस जो इंजेक्शन आता है उसका यूज़ कर सकते हैं, टोनोफास्फेन का यूज़ कर सकते हैं और इन चीज़ों का यदि आप प्रयोग करेंगे समय समय रहते तो आप लवारों को बचा सकते हैं। इसके अंदर आपको डेक्सोना भी डालना है। यदि आप ये काम कर लेते हैं आप न्यूरोकाइंड प्लस इंजेक्शन डाल देते हैं, टोनोफास्पेन डाल देते हैं, डेक्सोना डाल सकते हैं, जिससे कि आप ऐसे लवारों को ठीक कर लेंगे। यदि आपको ज़्यादा लगता है तो आप इसमें 10 से 20 एम एल कैल्शियम भी उस बोतल में डाल सकते हैं, जिससे ऐसे लवारे क्या रहते हैं, तुरंत एनर्जी आ जाती है और खड़े हो जाते हैं। यदि आपने ये काम करा है इस कंडीशन में तो यहाँ से लवारे ठीक हो जाते हैं, वरना देखिए लवारा बहुत ज़्यादा दयनीय स्थिति में पड़ा था। हम गए थे ट्रीटमेंट करने, इसके सिर्फ हल्के हल्के पैर हिल रहे थे, पूंछ हिल रही थी और कान हल्के हल्के हिल रहे थे, बहुत ही बेहोशी की कंडीशन में था। साथियों, यहाँ से पशुओं को बचाना बहुत ही मुश्किल रहता है, तो आपने जब भी ऐसे पशु देखने को मिले समय रहते उनका ट्रीटमेंट करवाइए, जिससे आप पशुओं को बचा लेंगे। आशा करता हूं कि आपको वीडियो जरूर पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।